तो स्वागत है आपका UPSC CLASSES में। मैं हूं हिमांशु पांडे और आज है हमारा ज्योग्राफी का Lecture 14 जो कि है Jet Streams. हमने पिछले लेक्चर में भी देखा था कि कैसे Jet Streams का ओरिजिन होता है और डिफरेंट डिफरेंट एनिमेशंस के जरिए भी हमने देखा था कि कैसे Jet Streams अर्थ के अराउंड सर्कुलर पाथ में मूव होता है और हमने देखा था कि कैसे मिएंडर फॉर्मेशन होता है विद इन Jet Streams, यानी कि जो Jet Streams होते हैं वो ट्रफ और रिज बनाते हुए चलते हैं। आज हम थोड़ा और इलेबोरेट करेंगे Jet Streams को और ये लेक्चर हमारा थोड़ा शॉर्ट रहेगा क्योंकि जेट स्ट्रीम का जो कंसेप्ट है केवल वो मैं इस लेक्चर में कवर करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये हमारा जेट स्ट्रीम का पाथ रहता है। हमने फॉर्मेशन पिछले लेक्चर में देखा था। अगर आपने पिछला लेक्चर नहीं देखा है तो वो देखना काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि उसमें ही मैंने कॉन्सेप्ट बताया था कि कैसे इक्वेटर से जब हम ट्रोपोस्फेयर में अपर लेवल पर जाते हैं, क्योंकि जितने हमारे हेडली सेल, फेरल सेल और पोलर सेल बनते हैं वो हमारे लोअर ट्रोपोस्फेयर में बनते हैं, जबकि जो Jet Streams होते हैं वो हमारे अपर ट्रोपोस्फेरिक लेवल में बनते हैं। और उसका मैंने रीजन बताया था कि इक्वेटर पे जो हवाएं ऊपर उठती हैं वो कंप्रेस करती हैं ट्रोपोपोज के पास या अपर ट्रोपोस्फेयर लेवल में हवाओं को, और जो पोल पे हवाएं डिसेंड होती हैं वो यहाँ पे रेरिफिकेशन करती हैं। इससे एक प्रेशर ग्रेडियंट पैदा हो जाता है और इक्वेटर से यानी कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर अपर ट्रोपोस्फेयर लेयर में हवा चलनी चाहिए थी, लेकिन बिकॉज ऑफ कोरियोलिस फोर्स और अपर लेवल में फ्रिक्शन के ना होने से 90 डिग्री पे डिफ्लेक्शन हो जाता है इन एयर्स का। इससे होता क्या है कि ये वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम के रूप में चलने लगती हैं। ये हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस किया हुआ है। तो हमने देखा था कि जो Jet Streams होती हैं वो कैसे होती हैं, सरकम पोलर होती हैं। सरकम पोलर का हमारा क्या मतलब हुआ कि अगर हम टॉप व्यू देखें, अगर हम अपनी आई को इधर लगा के देखते हैं तो हम देख सकते हैं कि पोल अगर हमारा एक सेंटर पे है तो जो जेट स्ट्रीम होगी वो इसके सर्कुलर पाथ पे ट्रेवल करेंगी। जो हमने Subtropical jet stream देखी थी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और साउदर्न हेमिस्फीयर में, और Polar jet stream नॉर्दर्न और साउदर्न हेमिस्फीयर में। तो ये जो हमारे चार Permanent jet streams थे वो क्या है, सरकम पोलर भी उनको हम बोल सकते हैं। दूसरा है कि ये नैरो बैंड्स में ट्रेवल करते हैं, यानी इनका जो डायमीटर रहेगा वो केवल 50 टू 150 किलोमीटर अक्रॉस रहेगा, यानी ये जो इनका डायमीटर रहेगा ये एक काफ़ी नैरो बैंड में रहेगा, यानी 50 से 150 किलोमीटर के आसपास रहेगा और ये इसी रूप में ट्रेवल करेंगी। आगे हम फिर से जो हमने एनिमेशन देखा था देखेंगे। अपर ट्रोपोस्फेरिक लेवल में रहेंगी, ये हम आपको समझा चुके हैं। वेस्टर्ली यानी वेस्ट से ईस्ट की ओर ट्रेवल करेंगी। जियोस्ट्रॉफिक स्ट्रीम्स रहेंगी, मैंने एक लेक्चर में आपको जियोस्ट्रॉफिक के बारे में बता रखा था।
अभी अगली स्लाइड में भी इसको देखते हैं। और फ्लोइंग एट हाई वेलोसिटी, जो इनकी वेलोसिटी होगी वो काफ़ी ज़्यादा हाई होगी, जिसके कारण हमने देखा था कि अगर जेट स्ट्रीम के डायरेक्शन में अगर कोई एरोप्लेन या कोई एयर व्हीकल ट्रेवल करता है तो वो काफ़ी तेज़ स्पीड में जाएगा और अपना समय बचा सकता है। मिएंडरिंग मैंने आपको बता दिया कि मिएंडर शेप का इनका पाथ होता है। तो Geostrophic wind क्या होता है? The Coriolis force acting on a body increases with increase in its velocity. तो वेलोसिटी जैसे जैसे बढ़ती है, जैसे जैसे तो वेलोसिटी जैसे जैसे बढ़ती है कोरियोलिस फोर्स किसी बॉडी पर और ज़्यादा काम करता है। और अपर लेवल में चूंकि फ्रिक्शन लेस एरिया हमको मिलता है, फ्रिक्शनल इफेक्ट काफ़ी कम होता है ट्रोपोस्फेयर के अपर लेवल में, क्योंकि वहाँ पे अर्थ का जो रेजिस्टेंस आता है माउंटेन्स का या प्लेटोस का वो नहीं होता है, इसलिए फ्री फ्रॉम फ्रिक्शनल इफेक्ट होने के कारण जो वेलोसिटी होती है एयर की काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, इसलिए कोरियोलिस फोर्स भी काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। और प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स और कोरियोलिस फोर्स एक दूसरे को बैलेंस करते हैं और हवाएं आइसोबार्स के पैरेलल चलती हैं। इसको हम बोलते हैं Geostrophic wind. तो the wind is known as geostrophic wind, jet stream is a geostrophic wind. अब हम देखते हैं अपर ट्रोपोस्फेरिक वेस्टर्लीज। तो ये फिगर हमने देखा हुआ था पिछले लेक्चर में भी। तो ये हमारी जो वेस्टर्लीज के रूप में जेट स्ट्रीम चलती हैं, ये हमारी ऊपर पोलर वेस्टर्ली या Polar jet stream और ये नीचे Polar jet stream और ये हमारी Subtropical jet stream होती है। बीच में हमारा इक्वेटर रहेगा। तो jet streams are produced due to winds flowing from tropics toward pole. Tropics से पोल्स की तरफ विंड फ्लो होने से जेट स्ट्रीम पैदा होती है जस्ट बिलो द ट्रोपोपोज, यानी ट्रोपोस्फेयर के अपर लेवल में, just below the tropopause. Tropopause क्या हमने पढ़ा है, ट्रोपोस्फेयर और स्ट्रेटोस्फेयर के बीच की डिवाइडिंग लेयर जिसको हम बोलते हैं ट्रोपोपोज। तो jet stream produced between polar and temperate air masses is called as polar jet stream और Polar Jet. तो ये ट्रॉपिक और टेम्परेट रीजन को के बीच में जो जेट स्ट्रीम रहेगी उसको हम Subtropical jet stream बोलते हैं, और टेम्परेट रीजन और पोलर रीजन के बीच की जो जेट स्ट्रीम रहेगी उसको हम बोलेंगे polar jet stream. Jet stream produced between temperate and tropical air masses is called as subtropical. हमने देख लिया। तो ये मैं आपको पिछले लेक्चर में ही बता चुका था। जैसे हम इक्वेटर पे हैं तो हमने बात की थी कि यहाँ पे हाई प्रेशर क्रिएट होता है अपर ट्रोपोस्फेयर लेवल में, और हम Subtropical जोन तक जाते हैं यानी कि 30 डिग्री के आसपास तक, तो हम देखते हैं कि यहाँ पे लो प्रेशर क्रिएट होगा अपर ट्रोपोस्फेयर लेवल में। हम नीचे की बात नहीं कर रहे हैं जहाँ पे फेरल सेल, हेडली सेल और ये सब बनते हैं, अपर ट्रोपोस्फेयर की बात कर रहे हैं। और ये प्रेशर कम होते जाएगा कहाँ तक, जब तक हम पोल पे पहुँचेंगे। यहाँ पे 60 डिग्री, यहाँ पे पोल। तो यहाँ से हमने देखा था कि एयर यहाँ चलनी चाहिए, लेकिन because of frictionless area और कोरियोलिस फोर्स ये वेस्टर्ली में कन्वर्ट हो जाती है। तो वही हमने आपको यहाँ पे दिखाया हुआ है कि अगर हम टेम्परेट रीजन से बात करते हैं तो टेम्परेट पे जो होगा वो हाई प्रेशर क्रिएट होगा, पोल पे लो प्रेशर क्रिएट होगा, जिससे क्या होगा, प्रेशर ग्रेडियंट पैदा होगा, और प्रेशर ग्रेडियंट पैदा होने से क्या होगा, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर हवाएं चलने लगेंगी, और ये हवाएं चूंकि डिफ्लेक्ट हो जाएंगी राइट डायरेक्शन में, इसलिए वेस्टर्ली हमारी चलने लगती है। तो ये अभी मैंने आपको पिछले Lecture में डिटेल में बताया हुआ था, तो आप पिछला Lecture जरूर देखिएगा। ये वाला फिगर भी मैंने आपको दिखाया था कि अगर ये हमारी इक्वेटर है, ये हमारी 30 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड है, ये 60 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड है और ये नॉर्थ पोल है। तो जो हमारे सेल्स होते हैं उनके अपर लेवल में यहाँ ये स्क्रीन के अंदर जाता हुआ ये मैंने बनाया है, Subtropical jet है और ये Polar jet है। हाई वेलोसिटी, तो इनकी जो वेलोसिटी होगी वो काफ़ी ज़्यादा हाई होगी। आप इस फिगर में देख सकते हैं कि अंदर का जो एरिया है जिसको हम कोर बोल सकते हैं उसमें स्पीड और ज़्यादा हाई होती है। सबसे ज़्यादा हाई स्पीड होगी अंदर के कोर एरिया की, और बाहर जैसे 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 जाएंगे तो स्पीड कम होती जाएगी। तो the friction in the upper troposphere is also quite low due to less dense air. तो अपर ट्रोपोस्फियर में लेस डेंस एयर होती है, इसलिए फ्रिक्शन भी कम होता है। Jet stream can reach speed up to 400 K M P H यानी किलोमीटर पर आवर, और इससे ज़्यादा भी स्पीड हो सकती है Jet Streams की। तो jet streams have an average velocity 120 की रहेगी, जो कि विंटर में होगी और समर में कम हो जाएगी स्पीड 50 के आसपास। These jet streams also have cores where the speed is much greater, much greater. Meandering ये मैंने बता दिया था कि ये मेंडरिंग करते हुए आगे बढ़ते हैं। When the temperature contrast is maximum, अभी मिएंडरिंग क्यों होती है? अगर टेम्परेचर कंट्रास्ट यानी कि यहाँ पे कोल्ड एयर मास है, यहाँ पे अगर वार्म एयर मास है, अगला Lecture हमारा है जो फ्रंट्स के ऊपर है, वहाँ पे हम अच्छे से टेम्परेट साइक्लोन्स और वार्म फ्रंट, कोल्ड फ्रंट और एयर मासेस का फंडा समझेंगे। तो होता क्या है कि अगर टेम्परेचर कंट्रास्ट बहुत ज़्यादा है, यानी कि ऊपर कोल्ड एयर मास है, नीचे वार्म एयर मास है, इनके बीच काफ़ी डिफरेंस है इनकी क्वालिटीज़ में, जैसे कि टेम्परेचर्स में, तो क्या होता है जो जेट स्ट्रीम रहेगी वो नियर स्ट्रेट रहेगी, तभी वो स्ट्रेट रहेगी, क्योंकि ये उसको एयर मासेस जो है इनका कंट्रास्ट इतना है, ये मिक्सिंग होने नहीं पाएगी और ये इसको सीधा रखने की कोशिश करेंगी। लेकिन जैसे जैसे इनके बीच का टेम्परेचर कंट्रास्ट कम होना शुरू होगा, यानी कोल्ड एयर मास गर्म होना और वार्म एयर मास ठंडा होना शुरू होगा, तो उनके बीच टेम्परेचर का जो कंट्रास्ट है कम होगा, तो ये ज़्यादा मिएंडर होने लगेगा Jet Streams में। तो ये बात आप समझ जाइए। But when temperature contrast reduces, यानी जेट स्ट्रीम वीक हो जाएगा, the jet stream starts to follow a meandering path wavy irregular manner with a poleward और इक्वेटरवार्ड कंपोनेंट, यानी पोलवार्ड भी भागेगा, इक्वेटरवार्ड भी भागेगा, अगर इनके बीच एयर मासेस के बीच में जो टेम्परेचर कंट्रास्ट है वो कम होने लगेगा। तो तो अभी हम देखते हैं कि अगर हाई टेम्परेचर ग्रेडियंट होता है, यानी प्रेशर डिफरेंस जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो क्या होगा, हाई प्रेशर ग्रेडियंट भी होगा। अगर हाई टेम्परेचर ग्रेडियंट है तो हाई प्रेशर ग्रेडियंट भी बनेगा और जो विंड स्पीड होगी काफ़ी ज़्यादा होगी, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा कोरियोलिस फोर्स काम करेगा। जियोस्ट्रॉफिक स्ट्रीम आएगी, यानी जो इक्वेटर से पोल तरफ जानी चाहिए थी हवा, और because of greater wind speed and greater Coriolis force क्या होगा, वो 90 डिग्री पर डिफ्लेक्ट, डिफ्लेक्ट हो जाएगी और एज ए वेस्टर्ली चलने लगेगी, जिसे हमने क्या पढ़ा है, जियोस्ट्रॉफिक स्ट्रीम। और फिर ये विंड डायरेक्शन जो होगी पैरेलल हो जाएगी आइसोबार्स के, और एक परफेक्ट वेस्ट ईस्ट फ्लो हमें देखने को मिलेगा। और अगर इसका उल्टा होता है, यानी कि लो टेम्परेचर ग्रेडियंट रहता है, तो जो कोरियोलिस फोर्स होगा वो भी लो रहेगा और जो विंड्स स्टार्ट होंगी वो मिएंडर करना स्टार्ट कर देंगी। तो इन्हीं वेव्स को हम बोलते हैं Rossby Waves. तो हम देखते हैं Rossby Waves क्या होता है। यही जो शेप हमने देखी है Jet streams की, मेंडर करती हुई शेप जो है, तो इसको हम बोलते हैं Rossby Waves. तो आप ये फिगर देखिएगा, फिगर ए जो बना हुआ है, यहाँ पे मैंने ये बनाया है, ये आप देख सकते हैं, ये हमारी एक जेट स्ट्रीम है। अभी ये ऑलमोस्ट एक स्ट्रेट पाथ पे ट्रेवल कर रही है जेट स्ट्रीम। इसका मतलब है कि जो कोल्ड एयर है ऊपर और नीचे जो वार्म एयर है, इनके बीच काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर का कंट्रास्ट रहा होगा, जिसलिए ये जेट स्ट्रीम जो है वो लगभग स्ट्रेट पाथ पे ट्रेवल कर रही है। अभी हम अगला फिगर देखते हैं। यहाँ पे क्या हुआ है, जो कोल्ड एयर और वार्म एयर ने पुश करना शुरू किया इसको, कोल्ड एयर नीचे तरफ और वार्म एयर ऊपर की तरफ इसको पुश करती है। और ये हमारा देखिए जो शेप है, मिएंडरिंग शेप में एक नॉर्थवर्ड और दूसरा इसका कंपोनेंट साउथवर्ड यानी इक्वेटर वार्ड जाने लगा। अगला फिगर आप देखिएगा, अभी ये मेंडरिंग और ज़्यादा होने लगी, कोल्ड एयर काफ़ी नीचे और वार्म एयर काफ़ी ऊपर पुश कर रही है, तो ये मेंडरिंग ज़्यादा होने लगी। इससे होगा क्या, एक वक्त ऐसा आएगा कि ये जो हमारा वार्म कंपोनेंट था एयर का, ये ऊपर ही रह जाएगा और कोल्ड एयर कंपोनेंट था वो नीचे ही रह जाएगा, और ये सीधा फिर से अपनी पुरानी पोजीशन में पहुंच जाएगी जेट स्ट्रीम, जो कि हमने अगला फिगर देखा है। ये, ये हमारा वार्म एयर मास ऊपर रह जाएगा और कोल्ड एयर मास नीचे आ जाएगा। तो इन वेव्स को हम बोलते हैं, जो जेट स्ट्रीम का मिएंडरिंग शेप्स में चलना जो होता है, इसको हम बोलते हैं Rossby Waves. तो the meandering jet streams are called Rossby waves. Rossby waves are natural phenomena in the atmosphere and ocean due to rotation of earth. तो रोटेशन ऑफ अर्थ के कारण ये फिनोमिना अकर होता है। In Rossby waves, polar air moves towards the equator while tropical air moves poleward. A meander is called peak और रिज। मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताया था कि ये जो मेंडरिंग वेव बन रही है, इसमें जो ऊपर जाने वाला कंपोनेंट है उसको हम बोलते हैं पीक या रिज।
और जो नीचे आने वाला कंपोनेंट है इसको हम बोलते हैं ट्रफ। ट्रफ को हम समझ सकते हैं लो प्रेशर और रिज को समझ सकते हैं हाई प्रेशर। हाई प्रेशर क्यों बोलेंगे, यहाँ पे जो एयर्स होंगी वो कन्वर्ज हो रही होंगी ऐसे, तो इसको हम, क्योंकि ये तो हमने टू डी में देख रहे हैं, अगर थ्री डी में देखेंगे तो एयर के कन्वर्ज होने से यहाँ पे हाई प्रेशर क्रिएट हो रहा होगा, यानी कुछ ऐसे। और ट्रफ में क्या होगा कि ये एयर यहाँ से निकलेंगी तो डाइवर्ज होने लगेंगी ऐसे, तो डाइवर्ज होके ये ऐसे एरिया बढ़ जाएगा, तो इसको हम इस, इसमें क्या है, लो प्रेशर क्रिएट हो जाएगा। इसको हम बोल सकते हैं डाइवर्जिंग एयर या डाइवर्जिंग एरिया। तो रिज को हम समझ सकते हैं हाई प्रेशर से और ट्रफ को समझ सकते हैं लो प्रेशर से। और हमको पता है, हमने अपने कई लेक्चर में शुरुआत में ही देख चुके हैं हम कि जो लो प्रेशर एरिया बनेगा तो वहाँ पे क्या होगा, इनस्टेबिलिटी की कंडीशन आएगी, यानी जितने भी स्टॉर्म्स वगैरह आएंगे वो लो प्रेशर एरिया में ही आएंगे। तो ये ट्रफ जहाँ जहाँ मूव करेगा, यानी कि हमारा लो प्रेशर एरिया, क्योंकि लो प्रेशर एरिया होगा तो अगल बगल की जो हवा है इसकी ओर खिंचेंगी, क्योंकि यहाँ पे हमारा स्पेस क्रिएट होगा, रेरिफिकेशन हो रहा है एयर का। तो ये अगर अपर ट्रोपोस्फेयर लेयर में अगर जेट स्ट्रीम का ट्रफ वाला हिस्सा आ रहा है तो वो एयर्स को नीचे से ऊपर सक करेगा, तो इससे क्या होगा, हमारी साइक्लोनिक कंडीशन पैदा होगी। इसको हम आगे डिटेल में फिर से देखते हैं। तो a meander is called peak और ridge if it's toward poles and trough if it's toward equator, यानी इक्वेटर वार्ड रहेगा तो ट्रफ बोलेंगे, पोल वार्ड रहेगा तो रिज बोलेंगे। The existence of these waves explains the low pressure cells, यानी कि साइक्लोन्स। लो प्रेशर सेल्स का मतलब सीधा सा cyclones, and high pressure cells यानी कि एंटी साइक्लोन। मैंने आपको बता रखा है कि हाई प्रेशर मतलब डाइवर्ज होना एयर का, क्योंकि ऊपर से एयर आ रही है, हाई प्रेशर क्रिएट कर रही है और डाइवर्जेंस हो रहा है, तो ये हमारी एंटी साइक्लोनिक कंडीशन बनती है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। तो आप पिछले लेक्चर मेरे जरूर देखिएगा अगर आपको ज्योग्राफी को बिल्कुल ध्यान से समझना है और एक एक पॉइंट को ज्योग्राफी का समझना है तो आपको मेरे सारे लेक्चर शुरू से देखने पड़ेंगे। अभी हम देखते हैं Permanent Jet Streams क्या होते हैं। तो हमने जो चार जेट स्ट्रीम पढ़े हैं, यानी पोलर जेट और Subtropical jet, दो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और दो साउदर्न हेमिस्फीयर में, इनको हम बोलते हैं Permanent Jet Stream that breeze through the upper troposphere for most part of the year. तो इस फिगर में आप देख सकते हैं ये हमारा Subtropical jet ऊपर और एक ये Subtropical jet नीचे, एक Polar jet नीचे, एक Polar jet ऊपर। तो ये चार को हम क्या बोलते हैं, Permanent Jet Stream. बाकी ये जो Tropical Easterly Jet वगैरह है ये हम अभी देखते हैं। तो जो Subtropical jet stream है हमारा, इसको हम एस टी जे भी शॉर्टकट में लिखते हैं। तो the S T J exist all year in the southern hemisphere. Southern hemisphere में ये पूरे साल मोर और लेस ट्रेवल करता रहता है, Subtropical jet जो हमने पढ़ा है। However it is intermittent in the northern hemisphere. Northern hemisphere में ये इंटरमिटेंटली ट्रेवल करता है, क्योंकि जब समर होती है तो हमें पता है समर होने पे क्या होता है, आई टी सी जेड ऊपर की तरफ मूव करता है। आई टी सी जेड का हमारा मतलब है कि जो विंड कन्वर्ज होती है इक्वेटर पे, तो ये पूरा सिस्टम हमारा जो है वो ऊपर की तरफ ट्रेवल कर जाता है, इसलिए Subtropical jet भी हमारा नॉर्थवर्ड ट्रेवल कर जाता है। तो ये हो गया हमारा Subtropical jet stream. फिर हमारा Polar front jet, जो पोल तरफ या पोल और टेम्परेट रीजन के बीच चलती है, यानी Polar front jet या Polar front jet stream. तो the strongest jet streams are the polar jet, ये हमारे स्ट्रॉन्गेस्ट है, और जो Subtropical jet होती हैं वो थोड़े वीकर रहते हैं। वीकर और स्ट्रॉन्गर से हमारा मतलब उनकी स्पीड्स वगैरह से। The northern polar jet stream follow the sun, तो नॉर्दर्न जो Polar jet stream होगी वो सन को फॉलो करेगी, मतलब जैसे ही हमारा समर आएगा तो ऊपर की तरफ माइग्रेट करेगी। तो it slowly migrates northward in summer and southward in winter. It has a more variable position than the subtropical jet, तो Subtropical jet से इसकी पोजीशन ज़्यादा वेरी करेगी। In summer its position shift toward the pole and in winter towards the equator. Winter में सन नीचे मूव करेगा तो हमारा जो आई टी सी जेड है नीचे की तरफ मूव करेगा, और ये भी जो हमारे जेट स्ट्रीम है Polar jet stream वो भी नीचे की तरफ मूव कर जाएगी। The jet is strong and continuous in winter, winter में ये कंटिन्यूस रहेगी और स्ट्रॉन्ग रहेगी। विंटर में क्यों स्ट्रॉन्ग रहेगी? क्योंकि सन हमारा नीचे तरफ मूव कर रहा है। It greatly influence climates of region lying close to 60 degree latitude. तो क्योंकि ये 60 डिग्री लैटिट्यूड पे ही ट्रेवल हो रही है तो वहाँ का जो क्लाइमेट होगा उसको ये काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस करेगी। It determines the path and speed and intensity of temperate cyclone. तो जब हम अगले Lecture में अपने टेम्परेट साइक्लोन पढ़ेंगे तो वहाँ पढ़ेंगे कि इसकी जो जेट स्ट्रीम है इनके पाथ और स्पीड से टेम्परेट साइक्लोन की इंटेंसिटी प्रभावित होती है। Temporary jet streams क्या होते हैं, हमने परमानेंट देखे, अब टेम्परेट में हमारे क्या होते हैं, तो they are few, important ones are Somali jet stream और अफ्रीकन ईस्टर्ली जेट। ये हमारे Temporary jet stream होते हैं। यहाँ पे आप छोटा सा देख सकते हैं, ये, ये Somali Jet हमने बनाया हुआ है, ये आप देखिएगा, ये ग्रीन कलर से Somali Jet है। ये मेडागास्कर, ये हमारा मेडागास्कर है और इसके नॉर्दर्न साइड से शुरू होता है, और ये हमारा सोमालिया है। सोमालिया के ऑफ कोस्ट यानी कि सोमालिया के तट से दूर ओशन से ये हमारा Somali Jet शुरू होता है। और जो हमारा साउथ वेस्ट मानसून आता है, जो मैंने आपको बताया था इंडिया तरफ, इसको ये इन्फ्लुएंस करता है। और सो अगर ये Somali Jet हमारा स्ट्रॉन्ग रहता है तो हमारे यहाँ मानसून भी स्ट्रॉन्ग होता है, जिसको हम इंडियन मानसून में पढ़ेंगे। तो ये हमारा एक होता है Somali Jet, सोमालिया के नाम पे इसको हम Somali Jet बोलते हैं। तो ये एक हमारा Temporary jet stream है। एक अफ्रीकन ईस्टर्ली जेट है जिसको अगले स्लाइड्स में देखेंगे। तो they are major high velocity winds in the lower troposphere. तो ये लोअर ट्रोपोस्फियर की बात कर रहे हैं, and hence they are called low level jet, इसलिए इनको हम लो लेवल जेट कह रहे हैं। तो आप अब तक ये बात समझ गए होंगे कि कभी हम ट्रोपोस्फियर के नीचे के लेयर की बात करते हैं, ये अगर हमारी अर्थ है तो कभी हम नीचे के ट्रोपोस्फियर की बात करते हैं और कभी ऊपर के भी, क्योंकि दोनों जगह अलग-अलग टाइप से एयर का मूवमेंट होता है।
तो अब तक अगर हम लोग रिवाइज करें तो हम लोग जान चुके हैं कि अर्थ है हमारे पोलर सेल, हेडली सेल और फेरल सेल जो बनते हैं, जिसमें मैंने बोला था हेडली सेल और पोलर सेल जो है वो थर्मल ओरिजिन के हैं या कन्वेक्टिव सेल्स हैं, और जो फेरल सेल है वो पोलर सेल और हेडली सेल के बनने के कारण वो बनता है, इसलिए उसको हम बोलते हैं डायनामिक ओरिजिन। तो इनके रीजन से हमारे ट्रेड विंड्स, वेस्टर्ली, ईस्टर्ली जो कि ट्रोपोस्फेयर के नीचे लेवल पे जो अर्थ के सरफेस को अफेक्ट करते हैं, क्रिएट होते हैं। और अगर हम अपर लेवल की बात करते हैं ट्रोपोस्फेयर की, तो वहाँ पे हम देखते हैं अपने Jet Streams. अभी लोअर लेवल पे ही हम एक देख रहे हैं जो हमारा Temporary jet stream है, इसको हम बोल रहे हैं Somali Jet. तो ये हमारा Somali Jet है, आप इस फिगर में भी देख सकते हैं। तो the Somali jet is a south westerly jet, यानी साउथ वेस्ट से आता हुआ दिखेगा। जैसे हमारा मानसून साउथ वेस्ट मानसून आता है तो साउथ वेस्ट की तरफ से आते हुए होने के कारण इसको हम बोलते हैं साउथ वेस्टर्ली जेट। तो the Somali jet occurs during the summer, जब हमारा मानसून आता है, over northern Madagascar and off the coast of Somalia. The jet remains relatively steady from June to September. तो जून से सितंबर तक ये स्टेडी रहता है, तभी हमारा मानसून आता है। अगर ये कमज़ोर हो गया Somali Jet तो हमारा मानसून भी कमज़ोर होता है। बिफोर मूविंग साउथवर्ड, इसके बाद वो साउथवर्ड चला जाता है और मानसून भी हमारा कमज़ोर हो जाता है। और ये हमारा है जो अगला हमने बताया था आपको Tropical Easterly Jet. Easterly jet होने का मतलब है कि ईस्ट तरफ से आने वाला, या इसको ही हम बोलते हैं अफ्रीकन ईस्टर्ली जेट। तो ये तो हमारा Subtropical jet stream है जिसको हम पढ़ चुके हैं, और ये हमारा जो है अफ्रीकन ईस्टर्ली जेट, ये यहाँ से ट्रेवल करते हुए आता है। एक यहाँ पे कैरेबियन लो लेवल जेट भी है, तो ये हमारे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो जो इम्पोर्टेंट थे मैंने आपको बता दिए। अब हम देखते हैं कि influence of jet streams on weather, weather पे कैसे इन्फ्लुएंस होता है Jet Streams का। तो jet streams help in maintenance of latitudinal heat balance by mass exchange of air. हम लोगों ने देखा है कि कैसे वार्म एयर मास और cold air mass jet streams के द्वारा सेपरेट होते हैं। तो अगर ये जेट स्ट्रीम वीक होता है या स्ट्रांग होता है तो हमारे वार्म एयर मास और कोल्ड एयर मास की मिक्सिंग भी पॉसिबल होती है। इसलिए हम बोल सकते हैं कि लोअर लेवल की हीट को ऊपर की तरफ या ऊपर की कोल्डनेस को नीचे की तरफ ये एक्सचेंज करते हैं। तो Subtropical jet stream and some temporary jet streams together influence Indian monsoon. तो जैसे मैंने Somali Jet के बारे में बताया है कि Temporary jet stream है और इंडियन मानसून को प्रभावित करता है, इसको हम आगे भी देखेंगे। तो ऐसे ही Subtropical jet stream है वो भी इंडियन मानसून को इफेक्ट करता है। Jet streams also exercise and influence on movement of air masses. तो जो एयर मास है अगर वो जेट स्ट्रीम के इन्फ्लुएंस में आता है तो वो यहाँ से यहाँ मूव कर सकता है, यहाँ मूव कर सकता है। जैसे जैसे जेट स्ट्रीम मेंडर करेगा वो भी मूव कर सकता है। इसको मैंने आपको पिछले Lecture में भी एक एनिमेशन के जरिए बताया था, अगली स्लाइड में दिखाऊंगा। तो jet stream also exercise and influence on movement of air masses which may cause prolonged drought और फ्लड कंडीशन। तो फ्लड कंडीशन और ड्रॉट कंडीशन या सूखा, ड्रॉट बोलते हैं सूखा, की कंडीशन भी आ सकती है और आती है। अब हम देखते हैं jet streams and weather in temperate regions.
तो जो हमारे Polar front jet हैं वो प्ले करते हैं एक key role to determine the weather because they usually separate colder air and warmer air. तो कोल्डर एयर और वार्मर एयर को सेपरेट करते हैं, इसलिए इनके द्वारा वेदर डिसीजन होता है कि कोल्ड एयर ऊपर जाएगी, वार्म एयर जाएगी, कि वार्म एयर और कोल्ड एयर कैसे बिहेव करेंगे, कैसे मिक्सिंग होगी कि नहीं होगी। तो ये हमारे वेदर को टेम्परेट रीजन में इफेक्ट करते हैं। तो jet stream generally push air masses around, moving weather system to new areas and even causing them to stall if they have moved too far away. तो ये एयर मासेस को पुश करते हैं और जो वेदर कंडीशन है एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसपोर्ट कर देते हैं। तो पीएफजे या polar front jet play a major role in determining the path and intensity of frontal precipitation and frontal cyclone. तो जो साइंटिस्ट वगैरह हैं टेम्परेट रीजन में अच्छे से फोरकास्ट कर पाते हैं, डिसाइड कर पाते हैं कि ये इस रीजन में अगर कोई फ्रंटल मास है या फ्रंटल साइक्लोन है तो वो कैसे एयर जेट के माध्यम से किस किस एरिया में ट्रेवल करने वाला है। तो और वेस्टर्ली ही ट्रेवल होगा क्योंकि वेस्ट से ईस्ट की तरफ ही जेट स्ट्रीम चलती है, तो फोरकास्ट बड़े आसानी से पॉसिबल हो पाता है कि रेनफॉल होना है कि नहीं होना है। इसलिए टेम्परेट जोन में ये काफ़ी आसान है, जबकि इंडियन मानसून को प्रिडिक्ट करना काफ़ी मुश्किल काम है, क्योंकि वहाँ पे ये टेम्परेट जो मास एयर मास होते हैं इनके कारण साइक्लोन नहीं आते हैं, जबकि ट्रॉपिकल साइक्लोन आते हैं, जिसको हमने पिछले Lecture में देखा है। तो वीक अगर Polar front jet है तो उससे क्या होगा, स्लिपिंग हो जाएगी पोलर वॉर्टेक्स की इनटू टेम्परेट रीजन। यानी ये अगर वीक हुआ हमारा जेट स्ट्रीम तो उससे होगा क्या कि ऊपर का जो पोल रीजन का कोल्ड एयर मास है तो वो स्लिप हो जाएगा नीचे टेम्परेट रीजन में, क्योंकि यहाँ टेम्परेट रीजन ही पड़ा रहा है, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आइस का प्रेसिपिटेशन होगा, जिसको हमने स्ट्रीट वगैरह पढ़ रखे हैं। क्योंकि अगर ये टेम्परेट एयर जेट स्ट्रीम अगर वीक है तो ये कोल्ड एयर आसानी से टेम्परेट रीजन में मूव कर जाएगी। तो इस फिगर में आप देख सकते हैं कि अगर एयर जेट स्ट्रीम ऐसे मूव कर रही है तो हमारा जो साइक्लोन या एयर मास का मूवमेंट है वो कैसे हो सकता है। और यही एयर मास अगर यहाँ पे हो तो ये कोई इफेक्ट नहीं करेगा, मतलब ये इसी प्लेस को इफेक्ट करता रहेगा, आगे किसी और प्लेस पे मूवमेंट नहीं हो पाएगा और यहीं से डिसिपेट हो जाएगा। तो रिज और ट्रफ के बारे में मैंने आपको बता दिया है कि जो हमारा ऊपर उठता हुआ रीजन है या जिसको हम बोलते हैं कि एयर का कन्वर्जन हो रहा है, यानी एयर कन्वर्ज हो रही है, तो उसको हम बोलते हैं रिज या इसको बोलेंगे हाई प्रेशर। और अगर ट्रफ है इसका मतलब है जो कोल्ड एयर है ऊपर से वो इसको नीचे की ओर पुश कर रही है वार्म एयर के अगेंस्ट, तो यहाँ पे हमारा क्या है कि एयर जो है वो डाइवर्ज हो रही है और हमारा लो प्रेशर क्रिएट होता है। तो वहीं यहाँ पे लिखा हुआ है, आप ये पढ़ सकते हैं कि ridges occur where the warm air यानी कि at high pressure pushes against the cold air. तो ये वार्म एयर है हमारी, ये ऊपर कोल्ड एयर है उसको पुश कर रही है, और ट्रफ है वो नीचे वार्म एयर को कोल्ड एयर के द्वारा पुश किया जा रहा है।
तो troughs and ridges are analogous to low pressure and high pressure, यानी ट्रफ क्या हो गया हमारा लो प्रेशर और रिज क्या हो गया हाई प्रेशर। तो active weather occurs ahead of trough and quiet weather beneath a ridge. तो जो हमारा एक्टिव वेदर का मतलब क्या हुआ कि जहाँ पे साइक्लोन वगैरह आएंगे, रेनफॉल वगैरह होगा, तो एक्टिव वेदर तो हमें पता है कहाँ पे होगा, जहाँ पे इनस्टेबिलिटी है। इनस्टेबिलिटी कहाँ पे होती है, जहाँ लो प्रेशर होता है। यानी ट्रफ रीजन में क्या होगा, लो प्रेशर यानी कि इनस्टेबिलिटी यानी कि एक्टिव वेदर रहेगा। और जो रिज पे होगा इसका अपोजिट रहेगा, यानी कि क्वाइट वेदर रहेगा, काम रहेगा, है ना, यानी रिज के नीचे, क्योंकि वहाँ हाई प्रेशर रीजन है। एयर डिसेंड होगी, हाई प्रेशर होने से क्या एयर डिसेंड होगी, इसको हम अगली स्लाइड में देखते हैं और कायदे से। तो आप इस फिगर को देख सकते हैं, जो पहला फिगर मैंने बनाया है, तो हम देख रहे हैं कि एयर जेट स्ट्रीम जो है अपर ट्रोपोस्फीयर में ट्रेवल कर रही है। तो आप इन दोनों फिगर को देखिएगा, अगर हम केवल वेव फॉर्म में दिखाते हैं तो हम इसको एयर जेट स्ट्रीम को ऐसे दिखाते हैं। तो ये हमारा रिज है और इसको हम अगर थ्री डी में देख, देखने की कोशिश करते हैं तो एयर यहाँ पे कन्वर्ज हो रही है। एयर के कन्वर्ज होने से क्या होगा, एयर नीचे डिसेंड भी होगी, यहाँ पे एयर काफ़ी ज़्यादा कन्वर्ज हो गई, डिसेंड होगी, डिसेंड होने से यहाँ से ये हाई प्रेशर क्रिएट करेंगी और डाइवर्ज हो जाएंगी हर डायरेक्शन में। तो यहाँ पे हमारा क्या होगा, स्टेबल कंडीशन होगी, क्योंकि डिसेंड होती हुई एयर कभी भी इनस्टेबिलिटी नहीं लाती है, कोई रेनफॉल नहीं होगा। और फिर ये आगे जाके क्या होगा, कन्वर्ज हुई हैं तो ये डाइवर्ज भी होंगी, और डाइवर्ज होते ही क्या होगा, यहाँ पे रेरिफिकेशन होगा एयर का, यानी कि यहाँ पे लो प्रेशर क्रिएट होगा और नीचे से हवाओं को ये ऊपर सक कर लेंगे। तो आप बोल सकते हैं कि अगर ट्रफ रीजन है, डाइवर्जेंस का मतलब ट्रफ रीजन जो आप यहाँ देख सकते हैं, तो अगर ट्रफ रीजन है और ये अगर हमारे मान लो इंडिया के ऊपर से जा रही है एयर जेट स्ट्रीम, जब हम इंडियन मानसून पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे, तो अगर ये ट्रफ रीजन जेट स्ट्रीम का हमारे नॉर्थ नॉर्दर्न स्टेट्स में पड़ता है तो क्या होगा, यहाँ पे लो प्रेशर को इन्फ्लुएंस करेंगी और इसको स्ट्रांग बनाएंगी। तो लो प्रेशर क्रिएट होने से क्या होगा, ये एयर को ऊपर सक करेंगी और लो प्रेशर अगर क्रिएट हो रहा है हीट के कारण तो वो और स्ट्रांग होगा, जिससे चारों तरफ से फिर ये लो प्रेशर की तरफ हवाएं दौड़ के आएंगी और कोरियोलिस फोर्स के कारण ये डिफ्लेक्ट हो जाएंगी और एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट करने लगेंगी और साइक्लोन फॉर्मेशन होने लगेगा। तो आप एक बार फिर से देख लीजिए कि यहाँ पे एयर कन्वर्ज हो रही है, जिससे कि यहाँ पे हाई प्रेशर क्रिएट होगा और ये हाई प्रेशर क्रिएट होगा, नीचे एयर डाइवर्ज कर जाएगी और यहाँ पे एंटी साइक्लोनिक लो बनेगा, और जहाँ से डाइवर्जेंस होगा तो वहाँ पे एयर को सक करेंगी तो लो प्रेशर क्रिएट होगा और साइक्लोनिक फ्लो पैदा होगा, और वही हमने यहाँ पे दिखाने की कोशिश करी है। तो जो मैंने आपको समझाया है वो नीचे लिखा भी हुआ है, तो ये पॉइंट्स आप पढ़ सकते हैं, जिससे कि आपको आगे रिवीजन भी करने में दिक्कत नहीं होगी। तो आप ये स्लाइड डाउनलोड कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा। तो ये मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताया था कि अगर जेट स्ट्रीम के अलोंग कोई प्लेन ट्रेवल करता है तो उसको कम समय लगेगा उतनी ही दूरी तय करने में, अगर वो इसके अगेंस्ट जाता है उसके कंपैरिजन में। तो यहीं पे हम अपना आज का लेक्चर ख़त्म करते हैं, और आपको लेक्चर कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइए। और अगला लेक्चर हमारा जो होगा वो होगा टेम्परेट एयर मासेस पे या टेम्परेट साइक्लोन्स कैसे क्रिएट होते हैं उस पे। Thank you.